हलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एचू किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे brew fan tablets के बारे में तो हम सिखेंगे उसके basic use के बारे में जानेंगे उसका deadly dose वगरा क्या होता है और कौन से लगलग side effects वगरा develop होते हैं यह medicines को लेने के बाद तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRox, thank you for being in two-legged family of PharmaRox updated यह pharma knowledge के साथ, access कर यह study material, test series and video lecture PharmaRox के आप उपर तो अगर आपके पास android phone है तो android app download कर सकते है, iphone user है तो app store पर से भी download कर सकते है link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले समझते हैं brew fan tablets के manufacturer के बारे में तो brew fan tablets को manufacturing करता है कि मतलब कि यह tablet कौन बनाता है तो Abbott Healthcare Private Limited उसके main manufacture है कि यह medicine का जो production है वो Abbott Healthcare Private Limited जो है वो करती है और उसका salt composition हम देखे तो उसके अंदर जो main medicine होती है वो है ibuprofen तो ibuprofen जो है वो present होता है brew fan के अंदर एंड उसके available strength हम देखे तो 400 mg strength के अंदर भी available होता है और second that is a 200 mg तो दो अलग-अलग strength के अंदर यह tablet जो है वो available है market के अंदर एंड यह essay class का medication हम कह सकते कि जो pain relieving medicines कही जाती है और pain killer के तोर पे यह काम कर दे तो यह था basic introduction about the brew fan tablets अब समझते हूँ उसके बारे में deep tail में तो जो ibuprofen जो हम कहते है तो वो non-stated or anti-inflammatory drug कहा जता है और यह medication क्या करती है treat करती है pain को fever को and inflammation की जब body के अंदर सुजन वगेरा होती है fever की condition होती है और जब आपके body के अंदर pain होता है तो वो condition को जो है वो यह medicine treat करता है जैसे की painful menstrual periods की periods के दोरान जो pain वगेरा होता है migraines के अंदर जो काफी pain होता है कि migraine headache जब होता है and जो rheumated arthritis के अंदर pain और जो सुजन होती है तो यह सभी के इलाज के अंदर यह medication जो है वो use किया जाता है और यह medicine क्या करता है inhibit करता है cox enzyme को कि जिसका full form रहता है cyclo oxygenous enzymes and reduce करता है prostaglandin के synthesis को कि जो mediator बनते है pain के लिए और inflammation के लिए कि जो body के अंदर कई बार inflammation हो जाती है फिर pain वगरा होता है तो उसके लिए जो कोई mediator है कोई responsible है तो यह PG PG मतरब की prostaglandin अब prostaglandin का synthesis समझो कि आपके body के अंदर कम हो जाएगा और जो cox enzyme की जरुरत होती है यह prostaglandin के synthesis के लिए तो यही जब समझो कि inhibit कर देते है तो automatically prostaglandin formation कम हो जाता है और जो उसकी main pharmacological effect जो हम कहते है कि जो anti-inflammatory काम करता है and pain killer के तौर पे काम करते है तो उस तरह से वो achieve होती है अब समझते हैं उसके basic use के बारे में तो fever के इलाज के अंदर यह medicine यूज किया जाता है फिर year aches मतलब कि जो year के अंदर जो आपको pain होता है कि year के अंदर जो pain वगेरा होते है year infection के अंदर काफी pain होता है कई बार years के अंदर तो उसके लाज में भी यह brufan tablet आप use करते है stomach pain के अंदर भी यह tablet को आप ले सकते हैं कि यह आपर diagram के अंदर जो देख सकते हैं कि जब आपको स्टमक पेन होता है तो ऐसे कंडिशन में भी ब्रूफेन टैबलेट्स को यूज किया जाता है फिर जो डिसमेनोरिया के कंडिशन की जो medical term है painful periods के लिए कि जो painful menstrual cycle होता है painful periods होते है तो उस वक्त भी ये ब्रूफेन टैबलेट्स आप ले सकते है osteoarthritis एन उसके करन होने वाला pain की arthritis के अंदर mainly तो होता है कि जो सुजन वगेरा होती है inflammation होता है तो उसको treat करने के लिए ये medicine यूज किये जाते है फिर जो rheumated arthritis के लिए फिर musculo-skeletal disorders होते है कि आपके muscles and skeletal system related जितने भी disorder से कि जिनके अंदर inflammation एक main है pain वगेरा होता है तो ये सभी के इलाज के अंदर brufen tablets को use किया जाते है फिर headache है फिर back pain की जो हम बात करते है toothache की जो बात करते है कि जो tooth के अंदर आपको pain हो रहा है back pain हो रहा है तो ये सभी condition को ये medicine जो है वो treat करता है साथो साथ जो postpartum and postoperative pain मलब की कोई operation हुआ है कोई surgery हुई है और उसके बात जो body के अंदर pain वगेरा होते है तो उसके भी इलाज के अंदर brufen tablets को prescribe किया जाते है तो अब समस्ति उसका working and mechanism तो जैसे अभी हमने starting में उसके introduction के अंदर दिखा कि ये medicine क्या करते है ये जो cox enzymes होते है cyclo oxygenase enzyme उसको inhibit करता है और specially cox 2 को inhibit करके अपनी pharmacological action देता है और prostaglandins जो बनता है ये prostaglandin का formation जो है वो ये करता है inhibit तो prostaglandin के functions आपको समझना जरूरी है कि जब आपके body के अंदर समझो कि prostaglandin का formation हो जाता है तो वो क्या करता है directly cause the pain pain के लिए ये responsible बनता है सबसे पहले फिर second point हम देखे तो enhance the pain by inducing effect of bradykinin फिर ये क्या करेगा जो bradykinin जो होता है उसकी effect को enhance करेगा और जिसके करन pain भी आपके body के अंदर enhance होगा induce करेगा fever फिर देखे तो mediator बनेगा pain के लिए कि उसके करन आपको अलग-अलग pain sensation होगे body के अंदर and साथो साथ body के अंदर surgeon and fever ये सब के लिए responsible बनेगा ये prostaglandin तो prostaglandin कैसे बनता है तो ये अराचोड़े enzyme है तो भी same produce होता है prostaglandin और उसके आप function देथो तो GI mucosal का protection करवाता है hemostasis के लिए responsible है mediator of pain बनता है inflammation and fever तो आपकी ये जो medicine है ये क्या करेगा कि ये cox to enzyme को inhibit कर देगा अब cox to inhibit समझो कि यहाँ पे हो रहा है तो आगे जाके prostaglandin भी नहीं होगा prostaglandin नहीं होगा तो ये pain के जो mediators भी कम हो जाते जिस सो ये tablets लेने के बाद जो है वो दिरे-दिरे prostaglandin का synthesis आपके body के अंदर कम हो जाते है जिसके करण ये जितने भी अलग अलग जो problems होते है ये soul होता है कि like fever जो होता है तो fever कम हो जाता है pain आपको हो रहा है तो pain कम हो जाता है फिर जो inflammation है surgeon अगेरा है वो भी दिरे-दिरे कम हो जाती है ये medicine को लेने के बाद so ibuprofen inhibit the cox enzyme and suppress the synthesis of prostaglandin which are a mediator of pain inflammation and fever की ये point अल्रेडी हमने समझ लिया and it also inhibits the thromboxen A2 which stimulates the platelet segregation and formation of blood clot तो mainly तो यहाँ पर उसका हम देखिए तो cox 2 के उपर ही सबसे ज़्यदा effect है prostaglandin के formation को inhibit करता है और pain, inflammation and fever वगेरा है उसको कम करता है अब समझना जरूली है उसके dose के बारे में कि कौन कितने dose में आप इसको use कर सकते है तो 400 laces लेकर 800 mg TDS, TDS मतलब की 3 times a day में यहाँ पे side में लिख लेता हो कि 3 times a day कि दिन में तीन बार यह tablet आप खा सकते हैं कि यह 400 mg का यह जो brufan tablet आप देख सकते हैं तो एक tablet आप morning में लेते हैं एक afternoon में लेते हैं और एक night में तो इस तरह से 1, 1, 1 इस तरह से prescription जो है वो तैयार हो सकता है कि अगर 400 mg का आप tablet यूज़ करते हैं तो 1, 1 इस तरह से कि dexymamab तीन tablet जो है वो ले सकते हैं दिन में start with the lower dose and छोटे बच्चों के लिए यह dose रहेगा 20 mg per kg per day के समझो कि बच्चे का weight समझो कि 10 kg है तो उसको जो है वो आप 20 mg का यह जो tablet है वो दे सकते हैं तो 1 kg weight है तो 20 mg 10 kg है तो 200 mg तो इसके करण यह 200 mg के strength में भी available है अब समझते हैं उसके side effect तो gastric discomfort करवाता है और उसके करण आपको nausea and vomiting जैसा हो सकता है कि अगर आप उसको long time तक use करते हैं और साथो साथ overdose के अंदर use करते हैं तो आपका यह जो gastric जो हम कहते हैं region gastrointestinal tract वहाँ पे यह सबसे पहले nausea करवा सकता है कि जी मचलना वगेरा जैसे condition और उसके बाद person को हो सकती है vomiting gastric erosion करवा सकता है and occult blood loss कि gastric erosion मतलब कि जो linings वगेरा होते है mucosal membranes वगेरा होते हैं हमारे internal organ और especially जो stomach वगेरा है gastrointestinal के अलग-अलग reason है तो वहाँ पे यह erosion करवा सकता है उनको damage कर सकता है अगर आप उसको long time तक use करते हैं dizziness जैसा feel करता है person मतलब कि नेंद वगेरा जाना उबासिया लेना वगेरा problem होते है फिल blurring of vision वीजन आप ले बर्स हो सकती है tinnitus जैसे problem हो सकती है ear ringing जैसे side effects develop होते है कई बार skin के उपर इस तरह से races develop होते है अगर आपको brufan के अंदर रहा यह जो ibu brufan है उसकी समझो कि आपको allergy है itching जैसा हो सकता है and other hypersensitivity reactions due to this brufan tablet अब कौन से लोगों को यह use नहीं करनी है तो सबसे पहले कि जिनको पैप्टिकल सर है कि already आपका gastric mucosa damage है वहाँ कि यह जो linings होगेरा होते है आपके GI track के वो already damaged है और वहाँ पे ulcer हुआ है तो भी यह tablet को use नहीं करे फिर children under the 7 years कि छोटे बच्चों को यह नहीं देनी है कि जो 7 years या फिर उससे कौम age के children से अगर आपको hypersensitivity है pregnancy and lactation के दौरान उसको use नहीं करनी है because pregnancy के दौरान यह लेने से miscarriage अगरा के problem हो सकते है आवर taking ibuprofen in the first 30 weeks of pregnancy कि pregnancy के 30 weeks तक जो है वहाँ आप ibuprofen को use नहीं करे because taking ibuprofen in the first 30 weeks of pregnancy में लिड़ तो increase the risk of complications and including miscarriage कि abortion हो सकता है miscarriage हो सकता है जिसको हम कहते है pregnancy related complications हो के रहा हो सकते तो ibuprofen tablets को आप pregnancy के दौरान use ना करे same like that breastfeeding का जो period है lactation period है उसके दौरान भी आपको use नहीं करनी है तो यह थी special informations about the brofen tablets thank you for watching join कर सकते है whatsapp group access कर सकते study material, test series, video lecture formadocs के आपूपर so good luck and all the best